औरंगाबाद से nagpur के लिए विदेशी शराब की ढुलाई कर रहा ट्रक चालक का गलत रास्ते से जाते हुए ट्रक से अचानक नियंत्रण खोने से ट्रक पुलिया से नीचे गिरा। गिरते वक्त पुलिया के पास लगे बिजली के खंभे की तार से स्पर्श होने की वजह से ट्रक में आग लग गई और आग से झुलसकर ट्रक चालक की घटनास्थल पर ही मौत हुई है। ट्रक में लदा लाखों का माल भी जलकर खाक होने की घटना बूटीबोरी पुलिस थाने के अंतर्गत वर्धा वाई पॉइंट उड़ान पुल पर 14 मई की रात बारह बजकर पंद्रह मिनट के करीब हुई है। घटना में मृत चालक का नाम हेमराज और पिंटिया देवीदास पीपले, उम्र 25 साल, गांव मासल, तहसील लाखांदूर, जिला भंडारा निवासी बताया जा रहा है। पुलिस सूत्रों द्वारा मिली जानकारी के अनुसार मृतक हेमराज nagpur के भारतीय रोड करियर नामक ट्रांसपोर्ट में पिछले डेढ़ साल से ट्रक चालक का काम कर रहा था। घटना के एक दिन पहले वो हमेशा की तरह औरंगाबाद से अशोक लेलैंड ट्रक क्रमांक एम एच चालीस वाई इक्यासी छब्बीस से विदेशी शराब ओसी ब्लू एक सौ अस्सी एम एल नीप की 300 पेटियां, ए बी सेवन सात सौ पचास एम एल के बम्पर की 700 पेटियां, ऐसी कुल 1000 पेटियां जिनकी कीमत पैंसठ लाख सड़सठ हजार एक सौ अस्सी रुपये कीमत का माल लेकर निकला था। घटना वाले दिन रात करीब बारह बजकर पंद्रह मिनट पर वर्धा वाई पॉइंट के उड़ान पुल के पास आकर रात के टाइम में रास्तों का अंदाज चुकने की वजह से गलत रास्ते से उड़ान पुल पर चढ़कर चंद्रपुर की दिशा में चल दिया। उसी समय अचानक चालक ने ट्रक से नियंत्रण खो दिया और वो ट्रक के साथ ही पुलिया से नीचे गिर गया। उसी दौरान पुल के पास लगे बिजली के खंभे के तार से स्पर्श होने से ट्रक को आग लग गई, जिसे बचने का हेमराज को वक्त ही नहीं मिला और उसकी आग में झुलसकर मृत्यु हुई। घटना की जानकारी मिलते ही बूटीबोरी थाने के थानेदार ओम प्रकाश कोकाटे, पीएसआई संजय भारती, आशीष मोरखड़े और अन्य पुलिस दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। अग्निशमन दल को बुलाकर आग पर काबू पाने का प्रयास किया गया। आग इतनी भयानक लग चुकी थी कि आग पर काबू पाने के लिए अग्निशमन विभाग की दो गाड़ियों के साथ पुलिस को कई घंटों मशक्कत करनी पड़ी, जिसके बाद आग पर काबू पा लिया गया, लेकिन चालक को न बचा पाने का खेद पीआई कोकाटे ने व्यक्त किया है। पुलिस ने घटना का पंचनामा कर घटना में शराब और ट्रक सहित कुल अस्सी लाख सड़सठ हजार एक सौ अस्सी रुपयों का माल जलकर खाक होने का दर्ज किया है। चालक का शव जब्त कर पोस्टमार्टम हेतु रवाना कर मामला दर्ज किया गया है।